ओम शांति। 6 दिसंबर 2024 के ईश्वरीय महावाक्य सुनेंगे। शिव बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम अभी पुरुषोत्तम संगम युग पर हो। तुम्हें यहाँ रहते नई दुनिया को याद करना है और आत्मा को पावन बनाना है। प्रश्न है, बाबा ने तुम्हें ऐसी कौन सी समझ दी है जिससे बुद्धि का ताला खुल गया? उत्तर, बाबा ने इस बेहद अनादि ड्रामा की ऐसी समझ दी है जिससे बुद्धि पर जो गोदरेज का ताला लगा हुआ था वह खुल गया। पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बन गए। बाबा ने समझ दी है कि इस ड्रामा में हर एक एक्टर का अपना अपना अनादि पाठ है। जिसने कल्प पहले जितना पढ़ा है वह अभी भी पढ़ेंगे, पुरुषार्थ कर अपना वर्षा लेंगे। ओम शांति। रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाबा बैठ सिखलाते हैं। जब से बाप बना है तब से ही टीचर भी है, तब से ही फिर सतगुरु के रूप में शिक्षा दे रहे हैं। यह तो बच्चे समझते हैं, जबकि वह बाप टीचर गुरु है तो छोटा बच्चा तो नहीं है ना। ऊंच ते ऊंच बड़े ते बड़ा बाबा है। बाबा जानते हैं यह सब मेरे बच्चे हैं। ड्रामा प्लान अनुसार पुकारा भी है कि आ करके हमको पावन दुनिया में ले चलो, परंतु समझते कुछ नहीं है। अभी तुम समझते हो पावन दुनिया सतयुग को, पतित दुनिया कलयुग को कहा जाता है। कहते भी हैं आकर के हमको रावण की जेल से लिबरेट कर, दुखों से छुड़ाकर अपने शांतिधाम सुखधाम में ले चलो। नाम दोनों अच्छे हैं, मुक्ति जीवन मुक्ति व शांतिधाम सुखधाम। सिवाय तुम बच्चों के और कोई की बुद्धि में नहीं है कि शांतिधाम कहाँ सुखधाम कहाँ होता है। बिल्कुल ही बेसमझ है। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट ही समझदार बनने की है। बेसमझों के लिए एम ऑब्जेक्ट होती है कि ऐसा समझदार बनना है, सभी को सिखलाना है, यह है एम ऑब्जेक्ट।
मनुष्य से देवता बनना। यह है ही मनुष्यों की सृष्टि, वह है देवताओं की सृष्टि। सतयुग में है देवताओं की सृष्टि तो ज़रूर मनुष्यों की सृष्टि कलयुग में होगी। अब मनुष्य से देवता बनना है तो ज़रूर पुरुषोत्तम संगम युग भी होगा। वह है देवताएं, यह है मनुष्य। देवताएं हैं समझदार, बाबा ने ही ऐसा समझदार बनाया है। बाबा जो विश्व का मालिक है, भल मालिक नहीं बनता परंतु गाया तो जाता है ना। बेहद का बाबा बेहद का सुख देने वाला। बेहद का सुख होता ही है नई दुनिया में और बेहद का दुख होता है पुरानी दुनिया में। देवताओं के चित्र भी तुम्हारे सामने हैं, उन्हों का गायन भी है। आजकल तो पांच भूतों को भी पूजते रहते हैं। अभी बाबा तुमको समझाते हैं, तुम हो पुरुषोत्तम संगम युग पर। तुम्हारे में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जानते हैं, हमारी एक टांग स्वर्ग में एक टांग नरक में है। रहते तो यहाँ है परंतु बुद्धि नई दुनिया में है और जो नई दुनिया में ले जाते हैं उनको याद करना है। बाबा की याद से ही तुम पवित्र बनते हो। यह शिव बाबा बैठ समझाते हैं। शिव जयंती मनाते ज़रूर है परंतु शिव बाबा कब आया, क्या आकर किया, यह कुछ भी पता नहीं। शिवरात्रि मनाते हैं और श्री कृष्ण की जयंती मनाते हैं। वही अक्षर जो जो श्री कृष्ण के लिए कहते हैं वह शिव बाबा के लिए नहीं कहेंगे, इसलिए उनकी फिर शिवरात्रि कह देते हैं। अर्थ कुछ नहीं समझते। तुम बच्चों को तो अर्थ समझाया जाता है। अथाह दुख है कलयुग के अंत में, फिर अथाह सुख होते हैं सतयुग में। यह तुम बच्चों को अभी ज्ञान मिला है। तुम आदि मध्य अंत को जानते हो। जिन्होंने कल्प पहले पढ़ा है वही अब पढ़ेंगे। जिसने जो पुरुषार्थ किया होगा वही करने लगेंगे और ऐसा ही पद भी पाएंगे। तुम्हारी बुद्धि में पूरा चक्र है। तुम ही ऊंचते ऊंच पद पाते हो, फिर तुम उतरते भी ऐसे ही हो। बाबा ने समझाया है, यह जो भी मनुष्यों की आत्माएं हैं, माला है ना, सब नंबरवार आती है।
हर एक एक्टर को अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। किस समय किसको क्या पार्ट बजाना है, यह अनादि बना बनाया ड्रामा है। तुम्हारी बुद्धि में है कि हर पाँच हजार वर्ष बाद बाबा आकर हमको समझाते हैं, हम फिर और भाइयों को समझाते हैं। भाई भाई आत्मा के संबंध में है। बाबा कहते हैं इस समय तुम अपने को अशरीरी आत्मा समझो। आत्मा को ही बाबा को याद करना है पावन बनने लिए। आत्मा पवित्र बनती है तो फिर शरीर भी पवित्र मिलता है। आत्मा अपवित्र तो जेवर भी अपवित्र। नंबरवार तो होते ही है। फीचर्स एक्टिविटी एक न मिले दूसरे से। नंबरवार सब अपना पार्ट बजाते हैं, फर्क नहीं पड़ सकता। नाटक में वही सीन देखेंगे जो कल देखी होगी, वही रिपीट होगी ना। यह फिर बेहद का और कल का ड्रामा है। कल तुमको समझाया था, तुमने राजाई ली, फिर आज राजाई गवाई। आज फिर समझ रहे हो राजाई पाने के लिए। आज भारत पुराना नरक है, कल नया स्वर्ग होगा। तुम्हारी बुद्धि में है अभी हम नई दुनिया में जा रहे हैं, श्रीमत पर श्रेष्ठ बन रहे हैं। श्रेष्ठ जरूर श्रेष्ठ सृष्टि पर रहेंगे। ये लक्ष्मी नारायण श्रेष्ठ है तो श्रेष्ठ स्वर्ग में रहते हैं, जो भ्रष्ट है वो नरक में रहते हैं। यह राज तुम अभी समझते हो। इस बेहद के ड्रामा को जब कोई अच्छी रीति समझे तब बुद्धि में बैठे। शिवरात्रि भी मनाते हैं परंतु जानते कुछ भी नहीं है। तो अब तुम बच्चों को रिफ्रेश करना होता है, तुम फिर औरों को भी रिफ्रेश कर सकते हो। अभी तुमको ज्ञान मिल रहा है, फिर सदगति को पालेंगे। बाबा कहते हैं मैं स्वर्ग में नहीं आता हूँ, मेरा पाठ ही है पतित दुनिया को दुनिया को बदल पावन दुनिया बनाना। वहाँ तो तुम्हारे पास कारून का खजाना होता है, यहाँ तो कंगाल है, इसलिए बाबा को बुलाते हैं, आकर बेहद का वर्षा दो। कल्प कल्प बेहद का वर्षा मिलता है, फिर कंगाल भी हो जाते हैं।
चित्रों पर समझाओ तब समझे। पहले नंबर में लक्ष्मी नारायण, फिर चौरासी जन्म लेते लेते साधारण मनुष्य बन गए। यह ज्ञान अभी तुम बच्चों को मिला है। तुम जानते हो आज से पाँच हजार वर्ष पहले आदि सनातन देवी देवता धर्म था, जिसको वैकुंठ, पैराडाइज, डीटी वर्ल्ड भी कहते हैं। अभी तो नहीं कहेंगे, अभी तो है डेविल वर्ल्ड। डेविल वर्ल्ड की एंड, डीटी वर्ल्ड की आदि, अब यह है संगम। डेविल वर्ल्ड का एंड और डीटी वर्ल्ड की आदि, ये है संगम। यह बातें अभी तुम समझते हो और कोई के मुख से सुन ना सको। बाबा ही आकर इनका मुख लेते हैं। मुख किसका लेंगे समझते नहीं है। बाबा की सवारी किस पर होगी? जैसे तुम्हारी आत्मा की इस शरीर पर सवारी है ना। शिव बाबा को अपनी सवारी तो है नहीं, तो उनको मुख जरूर चाहिए, नहीं तो राजयोग कैसे सिखाएं? प्रेरणा से तो नहीं सीखेंगे। तो यह सब बातें दिल में नोट करनी है। परमात्मा की भी बुद्धि में सारी नॉलेज है ना, तुम्हारी भी बुद्धि में यह बैठना चाहिए। ये नॉलेज बुद्धि से धारण करनी है। कहाँ भी जाता है तुम्हारी बुद्धि ठीक है ना। बुद्धि आत्मा में रहती है, आत्मा ही बुद्धि से समझ रही है। तुम्हारी पत्थर बुद्धि किसने बनाई? अभी समझते हो रावण ने हमारी बुद्धि क्या बना दी है। कल तुम ड्रामा को नहीं जानते थे। बुद्धि को एकदम गोदरेज का ताला लगा हुआ था। गॉड अक्षर तो आता है ना। बाबा जो बुद्धि देते हैं वह ही बदलकर पत्थर बुद्धि हो जाती है। फिर बाबा आकर ताला खोलते हैं। सतयुग में है ही पारस बुद्धि। बाबा आकर सबका कल्याण करते हैं। नंबरवार सबकी बुद्धि खुलती है। फिर एक दो के पीछे आते रहते हैं। ऊपर में तो कोई रह ना सके, पतित वहाँ रह ना सके। बाबा पावन बनाकर पावन दुनिया में ले जाते हैं। वहाँ सब पावन आत्माएं रहती है। वह है निराकारी सृष्टि।
तुम बच्चों को अभी सब मालूम पड़ा है, इसलिए अपना घर भी जैसे बहुत नज़दीक दिखाई पड़ता है। तुम्हारा घर से बहुत प्यार है, तुम्हारे जैसा प्यार तो कोई औरों का है ही नहीं। तुम्हारे में भी नंबरवार है, जिनका बाप के साथ लव है, उनका घर के साथ भी लव है। मुरब्बी बच्चे होते हैं ना, तुम समझते हो यहाँ जो अच्छी रीति पुरुषार्थ कर मुरब्बी बच्चा बनेंगे वही ऊंच पद पाएंगे। छोटे अथवा बड़े शरीर के ऊपर नहीं है। ज्ञान और योग में जो मस्त है वह बड़े हैं। कई छोटे छोटे बच्चे भी ज्ञान योग में तीखे होते हैं तो बड़ों को पढ़ाते हैं। सब आत्माएं मिडगेड है। आत्मा बिंदी है, उनका क्या वजन करे? सितारा है। मनुष्य लोग सितारा नाम सुन ऊपर में देखेंगे, तुम सितारा नाम सुन अपने को देखते हो। धरती के सितारे तुम हो। वह है आसमान के जो जड़ है, तुम चैतन्य सितारे हो। उनमें तो फेर बदल कुछ नहीं होता। तुम तो चौरासी जन्म लेते हो, कितना बड़ा पाठ बजाते हो। पाठ बजाते बजाते चमक डल हो जाती है, तुम्हारी बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है। फिर बाबा आकर भिन्न भिन्न प्रकार से समझाते हैं, क्योंकि तुम्हारी आत्मा उझाई हुई है। ताकत जो भरी थी वह खलास हो गई है। अब फिर बाबा द्वारा ताकत भरते हो। तुम अपनी बैटरी चार्ज कर रहे हो। इसमें माया भी बहुत विघ्न डालती है जो बैटरी चार्ज करने ही नहीं देती। तुम चैतन्य बैटरियां हो। जानते हो बाबा के साथ योग लगाने से हम सतो प्रधान बनेंगे। अभी तमो प्रधान बने हैं। उस हद की पढ़ाई और इस बेहद की पढ़ाई में बहुत फर्क है। कैसे नंबरवार सब आत्माएं ऊपर जाती है, फिर अपने समय पर पाठ बजाने आना है। तुम्हारी बैटरी कितनी बार चार्ज और डिस्चार्ज हुई है? जब जानते हो हमारी बैटरी डिस्चार्ज है तो फिर चार्ज करने में देरी क्यों करनी चाहिए? परंतु माया बैटरी को चार्ज करने नहीं देती।
माया बैटरी चार्ज करना तुमको भुला देती है, घड़ी घड़ी बैटरी डिस्चार्ज करा देती है। कोशिश करते हो बाप को याद करने की, परंतु कर नहीं सकते हो। तुम्हारे में जो बैटरी चार्ज कर सतोप्रधान तक नज़दीक आते हैं, उनसे भी कभी-कभी माया गफलत कराए उनकी बैटरी डिस्चार्ज कर देती है। यह पिछाड़ी तक होता रहेगा। फिर जब लड़ाई का अंत होगा तो सब खत्म हो जाएगा। फिर जिसकी जितनी बैटरी चार्ज हुई होगी उस अनुसार पद पाएंगे। सभी आत्माएं बाबा के बच्चे हैं। बाबा ही आकर सबकी बैटरी चार्ज कराते हैं। खेल कैसा वंडरफुल बना हुआ है। बाबा के साथ योग लगाने से घड़ी घड़ी हट जाते हैं तो कितना नुकसान होता है। ना हटे उसके लिए पुरुषार्थ कराया जाता है। पुरुषार्थ करते करते जब समाप्ति होती है तो फिर नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार तुम्हारा पाठ पूरा होता है। जैसे कल्प कल्प होता है, आत्माओं की माला बनती रहती है। तुम जानते हो रुद्राक्ष की माला, विष्णु की भी माला है। पहले नंबर में तो उनकी माला रखेंगे ना। बाबा दैवी दुनिया को रचते हैं ना। जैसे रुद्रमाला है वैसे रुंडमाला है। ब्राह्मणों की माला अभी नहीं बन सकेगी, बदली सदली होती रहेगी। फाइनल तब होंगे जब रुद्रमाला बनेगी। यह ब्राह्मणों की भी माला है, परंतु इस समय नहीं बन सकती फाइनल। वास्तव में प्रजापिता ब्रह्मा की सब संतानें हैं। शिव बाबा के संतान की भी माला है, विष्णु की भी माला कहेंगे। तुम ब्राह्मण बनते हो तो ब्रह्मा की और शिव की भी माला चाहिए। ये सारा ज्ञान तुम्हारी बुद्धि में नंबरवार है। सुनते तो सभी है, परंतु कोई का उस समय ही कानों से निकल जाता है, सुनते ही नहीं। कोई तो पढ़ते ही नहीं, उनको पता ही नहीं कि भगवान पढ़ाने आए हैं, पढ़ते ही नहीं है। ये पढ़ाई तो कितना खुशी से पढ़नी चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद, प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद, प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया मीठे बाबा, शुक्रिया।
धारणा के लिए मुख्य सार, याद की यात्रा से आत्मा रूपी बैटरी को चार्ज कर सतो प्रधान तक पहुंचना है। ऐसी कोई गफलत नहीं करनी है जो बैटरी डिस्चार्ज हो जाए। मुरब्बी बच्चा बनने के लिए बाबा के साथ साथ घर से भी लव रखना है। ज्ञान और योग में मस्त बनना है। बाबा जो समझाते हैं वह अपने भाइयों को भी समझाना है। आज का वरदान, एक बाबा को अपना संसार बनाकर सदा एक की आकर्षण में रहने वाले कर्म बंधन मुक्त भव। स्पष्टीकरण, सदा इसी अनुभव में रहो कि एक बाप दूसरा ना कोई, बस एक बाबा ही संसार है और कोई आकर्षण नहीं, कोई कर्म बंधन नहीं। अपने किसी कमजोर संस्कार का भी बंधन ना हो। जो किसी पर मेरेपन का अधिकार रखते हैं उन्हें क्रोध या अभिमान आता है, यह भी कर्म बंधन है। लेकिन जब बाबा ही मेरा संसार है, ये स्मृति रहती है, तो सब मेरा मेरा एक मेरे बाबा में समा जाता है और कर्म बंधनों से सहज ही मुक्त हो जाते हैं। आज का स्लोगन, महान आत्मा है वह है जिसकी दृष्टि और वृत्ति बेहद की है। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।